क्या आप इसे पहचानते हैं? प्रित्वी को हम अपना घर कहते हैं. लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि प्रित्वी असल में किन पदार्थों से बनी है? प्रित्वी की सतह उसके केंद्र से लगभग 6400 किलोमीटर की दूरी पर है. तो इस केंद्र और सतह के बीच में आखिर है क्या? प्रित्वी अलग-अलग पर्तों यानि लेयर्स में बटी हुई है. जैसे कि ये केक, हर लेयर की अपनी अलग प्रॉपरटीज हैं और ये अलग-अलग मेटिरियल से बनी होती हैं. कई वैज्यानिक मानते हैं कि जब प्रित्वी ठंडी होने लगी, तब भारी मेटिरियल्स उसके केंद्र में कठे हो गए और हलके मेटिरियल्स सतह पर आ गए. इसे समझने के लिए चलिए प्रित्वी के अंदर अपनी यात्रा शुरू करते हैं. Let's go! हमारी आत्रा प्रित्वी के उस भाग से शुरू करते हैं जहां हम रहते हैं. यह है आउटर लेयर जिसे क्रस्ट कहा जाता है. क्रस्ट सॉलेड होती है, नहीं तो हम प्रित्वी के अंदर धंज जाते. यह चाटान और कुछ लूज मेटिरियल्स से बनी है. अन्य पर्तों के तुलना में ये परत बहुत पतली है. क्रस्ट महासागरों से लगभग 5 मील और महाद्वीपों से लगभग 25 मील नीचे तक फैली है. क्रस्ट का टेंपरेचर इसके अंदरूनी भागों में बहारी भागों से लगभग 1600 डिग्री फेरेनहाइट तक ज़्यादा होता है. चलिए खुदा ही शुरू करते हैं. अरे ये कौन सी जगहा है? ये है प्रित्वी की सबसे बड़ी लेयर, मेंटल. मेंटल 1800 मील गहरी है. लेकिन इससे पहले कि हम मेंटल के बारे में बात करें, हम इसके दो विशेश हिस्सों के बारे में जानेंगे, जो क्रस्ट के साथ मिलकर यूनीक मेकेनिकल प्रॉपरी दर्शाहते हैं. सबसे उपरी लेयर को लिथोस्फेर कहते हैं, जो काफी रिजिड होती है, और क्रस्ट और आउटर मेंटल से मिलकर बनी है, ये लगभग साथ मील गहरी होती है. हम क्रस्ट को प्रिथवी के शेल के रूप में देख सकते हैं. असल में हम प्रिथवी को एक उबले हुए अंडे से कंपेर कर सकते हैं, जिसमें लिथोस्फियर उसका शेल होगा. अंडे की शेल को उसके रेडियस से डिवाइड करने पर ये उसका लगभग 2% आता है. दूसरी तरफ लिथोस्फियर की थिकनेस अपॉन प्रिथवी की रेडियस भी लगभग 2% आती है. तो जैसे शेल एक के लिए है, वैसे ही लिथोस्फियर प्रिथवी के लिए है. लिथोस्फियर एक सेमी लिक्विड लेर के उपर तेरती है, जिसे एस्थिनोस्फियर कहते हैं, जो लगभग 60 मील गहरी होती है. एस्थेनो स्फियर को बनाने वाला material प्लास्टिक नुमा होता है इसकी वजह से solid lithosphere अपने से कमजोर एस्थेनो स्फियर के ऊपर move कर पाती है एस्थेनो स्फियर पैसे तो एक solid है लेकिन ये बहुत गर्म होती है और इसकी properties एक viscous silicon polymer जैसी होती है अब जब आप इन particular layers के बारे में जान चुके हैं तो चलिए वापस mental पर आते हैं हलांकि इसके नाम में उतना मज़ा नहीं है mental सुपर heated rock से मिलकर बनी है इसका temperature सबसे उपर 1600 degree Fahrenheit से नीचे करीब 7900 degree Fahrenheit तक जाता है उपर और नीचे के बहुत ज्यादा temperature difference के कारण heat current सुत्पन होते हैं जो heat को गर्म inner mental से ठंडी outer mental तक ले जाती हैं जिसके कारण प्रिथवी के अंदर movements होते हैं ओके अब हम दूसरी main layer के बारे में जानने के लिए तयार है outer core outer core 1400 मील गहरी एक liquid layer है ये mostly iron से बनी है यहाँ temperature outer regions में 7900 degree Fahrenheit से inner core में 11000 degree Fahrenheit तक वेरी करता है outer core के बिना प्रिथवी पर जीवन बहुत अलग होता outer core में liquid metals के movement से ही प्रिथवी की magnetic field बनती है जो हमें compass का यूज करने में सक्षम बनाती है और यहाँ हम प्रिथवी के center में है inner core inner core 780 मील गहरी एक solid layer है यह solid iron और nickel की बनी होती है inner core का temperature 13000 degree Fahrenheit तक हो सकता है जो सूरज की सतह से भी ज्यादा गर्म होता है कई वैज्यानिकों का मानना है कि यह दूसरी layers के अत्यधिक pressure के कारण solid state में रहती है हम अपनी आँखों का use करके तो प्रिथवी का अध्यन नहीं कर सकते लेकिन हम दूसरे senses का use कर सकते है प्रिथवी के अंदर की बनावट का ध्यन करने के लिए हम seismic waves यूज करते है जो भूकम्प या बड़े पैमाने पर मानव निर्मित विसपोटों के कारण उत्पन energy waves होती है seismic waves की timing और strength हमें प्रिथवी के इंटिरियर की बनावट बताती है seismic waves रॉक की density बदलने पर gradually bend होती है और अपनी speed बदलती है प्रिथवी के अंदर देखने का एक दूसरा तरीका volcanic activity द्वारा बहुत गहराई से सतह पर लाए गए रॉक मिटिरियल के analysis पर आधारित है ये samples इंटिरियर रीजन की properties के बारे में कई हिंट दे सकते हैं